तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ एक ऐसी लड़की की कहानी जो कि एक ड्रैगन की गुफा में फंस जाती है। तो क्या वो ड्रैगन से ज़िंदा बचकर इस गुफा से बाहर आ पाएगी, और आ पाएगी तो कैसे? तो चलिए जानते हैं आज की इस मूवी में, जिसका नाम है डैमसेल। तो चलिए इस मूवी को शुरू करते हैं। मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम एक राजा को देखते हैं जो अपनी पूरी सेना के साथ ड्रैगन की गुफा की तरफ जा रहा था। जैसे ही वो इस गुफा में आते हैं, वो यहाँ चारों तरफ इस ड्रैगन को ढूंढने लगते हैं, लेकिन तभी उनकी नज़र एक चीज़ पर पड़ती है कि तभी सामने से ड्रैगन आ जाता है और राजा की पूरी सेना को अपनी आँख से मार डालता है। अब यहाँ पे राजा बहुत ज़्यादा डर चुका था, इसलिए वो ड्रैगन के सामने हार मान लेता है और उसके सामने अपने घुटने टेक देता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ अपनी हार मानता हूँ। और हम दूसरी साइड से ड्रैगन को भी आते हुए देखते हैं जो कि बहुत ही बड़ा था। अब सीन यहीं पर कट हो जाता है। इसके बाद हमें सदियों बाद का सीन दिखाया जाता है और हमें किंगडम का सीन देखते हैं, जहाँ पर हमें पता चलता है कि ये किंगडम बहुत ही ज़्यादा गरीब है और यहाँ के लोग भूख से मर रहे हैं और इनके हालात को सुधारने के लिए इनके राजा भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। इसके बाद हम हमारी कहानी की मेन लीड को देखते हैं जिसका नाम एलोडी होता है। जैसे ही वो घर जाती है, उसे पता चलता है कि उसके लिए एक बहुत ही बड़े किंगडम से रिश्ता आया है, जिसे सुनकर उसके डैड बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं, क्योंकि वो सोचते हैं कि अगर एलोडी का रिश्ता हो गया तो उनके राज्य के हालात पहले से बहुत ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं, इसलिए वो अपनी बेटी को इस रिश्ते के लिए हाँ कहने के लिए कहते हैं। एलोडी का मन तो नहीं होता, लेकिन फिर भी वो अपने राज्य के लिए मान जाती है। और हम इन सबको देखते हैं जो शिप में उस राज्य की तरफ निकल जाते हैं शादी करने के लिए, लेकिन तभी यहाँ पे समुद्री तूफान आ जाता है। जैसे ये उस आइलैंड के पास पहुँचते हैं और इस समुद्री तूफान में वो बहुत सारे ड्रैगन्स को भी देखते हैं, जो देखकर सच में एक पल के लिए तो ये डर जाते हैं। लेकिन आखिरकार इनकी शिप उस किंगडम तक पहुंच जाती है और जैसे ही उस किंगडम में जाते हैं वो देखते हैं कि वो एक बहुत ही बड़ा और विशाल किंगडम है और वहाँ का महल भी बहुत अच्छा है। यहाँ पे इनका अच्छे से वेलकम होता है और फिर ये अपने कमरों में आराम करने के लिए चले जाते हैं। जैसे ही रात होती है, मेलोडी यहाँ बालकनी पर आती है और बाहर का नज़ारा देखने लगती है, लेकिन तभी एलोडी को दूर की गुफाओं में कुछ आग जलती हुई दिखाई देती है। अगले दिन जैसे ही ये महारानी से मिलते हैं, वो बोलती है कि मुझे ये रिश्ता मंजूर है और हम कल ही शादी करेंगे। लेकिन इससे पहले महारानी बोलती है कि मुझे एलोडी के पापा से कुछ बात करनी है, इसलिए वो एलोडी के डैड से बात करने के लिए चले जाती है। दूसरी तरफ हम प्रिंस और एलोडी को देखते हैं जो आपस में बात कर रहे थे। एलोडी यहाँ उनसे पूछती है कि मैं इस शादी के लिए तैयार नहीं हूँ, मेरी फैमिली वाले मुझसे ज़बरदस्ती कर रहे हैं। वो प्रिंस से पूछती है कि क्या आप इस रिश्ते के लिए तैयार हैं। इस पर प्रिंस कहता है कि मुझे तो आप बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं शादी के लिए तैयार हूँ। इसलिए ये यहाँ से घूमते घूमते उन पहाड़ों के पास पहुँच जाते हैं। इसके बाद एलोडी उन्हें बताती है कि मैंने उन पहाड़ों में रात को आग जलती हुई देखी थी। इसके बाद प्रिंस बताता है कि वो पहाड़ हमारी खास रस्म का हिस्सा है। हमारी शादी के बाद हमें वहाँ जाना है और उन खास रस्मों को निभाना है। इसके बाद जैसे ही हम एलोडी के डैड को देखते हैं, जब से वो क्वीन से मिलकर आए थे वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। इस पर एलोडी की मॉम उनसे पूछती है कि हुआ क्या है, लेकिन वो कुछ नहीं बताते। इसलिए एलोडी की मॉम क्वीन के पास जाती है और उनसे पूछने लगती है, लेकिन क्वीन उनसे कोई बात नहीं करती और उन्हें यहाँ से जाने के लिए कहती है। इसके बाद जैसे ही एलोडी अपनी शादी के लिए तैयार हो रही थी रात को, उसकी मॉम उसके पास आती है और बताती है कि मुझे यहाँ कुछ ठीक नहीं लग रहा है। जैसे ही वो कुछ आगे कहने वाली थी तभी पीछे से एलोडी के डैड आ जाते हैं और अपनी वाइफ को यहाँ से लेकर चले जाते हैं। फिर अगले दिन हम प्रिंस और एलोडी की शादी का टाइम देखते हैं, जहाँ पर ये सब बहुत ज़्यादा खुश थे और फाइनली इनकी शादी हो जाती है। और शादी के बाद जैसे कि प्रिंस ने बताया था कि हमें इन गुफाओं में जाना है, वहाँ पर हमारी शादी के बाद एक रस्म होती है, इसलिए प्रिंस और एलोडी दोनों ही इस रस्म के लिए चले जाते हैं। जैसे ही ये दोनों यहाँ पहुँचते हैं, क्वीन यहाँ पहले से मौजूद थी और उसने बहुत ही अजीब सा गेटअप भी कर रखा था और फिर वो एलोडी को एक कहानी सुनाती। क्वीन यहाँ पर एलोडी को बताती हैं कि सालों पहले इस गुफा में एक ड्रैगन रहती थी जो कि हमारे किंगडम को बहुत परेशान करती थी, इसलिए हमारे यहाँ के एक राजा ने उससे बदला लेने का डिसाइड किया और यहाँ पर उससे लड़ने आ गए। लेकिन वो ड्रैगन जो बहुत ताकतवर थी, उन्होंने हमारे राजा को भी हरा दिया। इसीलिए हमारे राजा ने उसके साथ एक डील की कि अगर अब हमारी तीन बेटियों को कुर्बान कर दें तो वो हमारे किंगडम को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी। और उस दिन के बाद से वो ड्रैगन हमारे किंगडम से दूर हो गई और उसी दिन के बाद से हम भी ये रस्म करने लगे। इसके बाद क्वीन आती है और प्रिंस और एलोडी दोनों के हाथों पर एक कट लगाती है और उनके खून को मिक्स कर देती है और बोलती है कि आज के बाद तुम दोनों एक हो गए। इसके बाद प्रिंस एलोडी को अपनी गोद में उठाता है और यहाँ पर एलोडी बहुत ही ज़्यादा खुश थी, लेकिन अगले ही पल उसकी खुशी ख़त्म हो जाती है क्योंकि प्रिंस एलोडी को उस गुफाओं में फेंक देता है और बेचारी एलोडी नीचे जाकर गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। जैसे ही एलोडी को होश आता है वो मदद के लिए चिल्लाने लगती है, लेकिन ऊपर कोई नहीं होता। अब उसकी आवाज़ को सुनकर ड्रैगन भी जाग जाती है और एलोडी सोचती है कि यहाँ कोई नहीं आने वाला मदद के लिए और मुझे खुद ही ऊपर जाना होगा, इसलिए वो ऊपर चढ़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो ऊपर चढ़ नहीं पाती, वो बार बार फिसल कर नीचे गिर जाती है। अब जैसे ही एलोडी फिर से नीचे गिर जाती है, वो नोटिस करती है कि आसपास काफ़ी सारी लड़कियों का सामान है, मतलब यहाँ पहले भी लड़कियाँ आई होंगी। लेकिन जैसे ही वो यहाँ से भागने की कोशिश करती है तभी वहाँ पर ड्रैगन आ जाती है जो अपनी आग से सब चीज़ों को जला रही थी। ड्रैगन को देखकर एलोडी बहुत ज़्यादा डर जाती है और यहीं पर छुप जाती है। तभी ड्रैगन आती है और उससे पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है।
एलोडी अपना नाम बताती है। उसके बाद ड्रैगन बोलती है कि तुम जानती हो तुम्हें यहाँ जानबूझकर लाया गया है और इसीलिए मैं आज तुम्हें यहाँ मार दूँ। एलोडी उससे पूछती है कि तुम मुझे मारना क्यों चाहती हो? ड्रैगन कहती है क्योंकि तुम्हारे अंदर से शाही खून की स्मेल आ रही है, इसलिए मैं तुम्हें आज मार दूंगी। एलोडी ये सुनकर बहुत ज़्यादा डर जाती है और यहाँ से भागने लगती है, लेकिन ड्रैगन उसका पीछा करती है और अपनी आग से उस पर हमला करती है। लेकिन उसकी आग से बचने के लिए एलोडी एक छोटी सी गुफा में छुप जाती है, लेकिन फिर भी उसके पैर पर आग लग जाती है और उसका पैर आग से जल जाता है।
इसके
बाद वो अपने पैर के घाव पर अपनी ड्रेस का ही टुकड़ा बांध लेती है और यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढने लगती है। जैसे जैसे वो आगे बढ़ती है उसे एक नीली रोशनी दिखाई देती है और इसका पीछा करते हुए वो देखती है कि ये नीली रोशनी एक पेड़ से आ रही है। वो इस पेड़ के पास जाने ही वाली थी, लेकिन बीच में खाई आ जाती है। अब सोचती है कि उसे इस खाई को पार करना ही होगा, वरना वो ड्रैगन उसे मार डालेगी। अब वो यहाँ पर जंप कर देती है, लेकिन उसके एक पैर में चोट लगी हुई थी, इसलिए वो उस खाई में गिरने लगती है। लेकिन उसके हाथ में एक चाकू था जिसकी हेल्प से वो ऊपर चढ़ जाती है। लेकिन वो नोटिस करती है कि नीली रोशनी चमकने वाले कीड़े हैं। वो अपनी ड्रेस को फिर से फाड़ती है और एक पोटली बना लेती है।
वो ऐसा
इसलिए करती है क्योंकि ये कीड़े चमकने वाले थे, वो उसे आगे का रास्ता दिखा सकते थे और यही सोचकर वो इसकी पोटली बनाकर अपने साथ ले जाती है। लेकिन जैसे ही वो आगे पहुंचती है उसे एक पानी का छोटा सा तालाब मिलता है। अब उसे बहुत प्यास लगी थी, इसलिए वो यहाँ पर पानी पीने लगती है। लेकिन जैसे ही वो पानी पीती है तभी वहाँ पर ड्रैगन आ जाती है और उसे अपनी आग से हमला करती है। लेकिन इस बार भी एलोडी वहाँ बच जाती है और एक छोटी सी गुफा में गिर जाती है। और यहाँ पर जैसे ही वो गुफा में गिरती है उसे दिखता है कि यहाँ पर बहुत सारी लड़कियों के नाम लिखे हुए हैं, मतलब यहाँ पहले भी लड़कियाँ आई हुई होंगी और इसी हाथों ड्रैगन के हाथों मारी गई होंगी। और ये सोचकर वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और यहीं पर सो जाती है। लेकिन जैसे ही वो सुबह उठती है वो नोटिस करती है कि वो सारे नीले कीड़े उसके शरीर पर चिपके हुए हैं और इससे वो बहुत ज़्यादा डर जाती है और उस नीले कीड़ों को अपने शरीर से हटाने लगती है और वो नीले कीड़े उसके पैर के घाव पर भी लगे हुए थे। इसके बाद वो देखती है कि ये कीड़े उसके ज़ख्म पर भी बैठे हुए हैं और वो धीरे धीरे इन कीड़ों को हटाने लगती है। लेकिन जैसे ही वो इन कीड़ों को हटाती है वो देखती है कि इस कीड़ों ने उनके ज़ख्मों को ठीक कर दिया है, इसलिए वो बहुत सारे ऐसे कीड़े ले लेती है ताकि आगे अगर उसे चोट लगे तो वो अपनी ज़ख्म को ठीक कर सके। इसके बाद एक पत्थर पर उसे यहाँ से निकलने का नक्शा दिखाई देता है, इसलिए वो इसे फॉलो करती हुई यहाँ से बाहर निकलने का सोचती है। जैसे ही वो इस नक्शे को फॉलो करती है उसे यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता दिख तो जाता है, लेकिन ये नुकीले पत्थरों से भरा हुआ था। लेकिन इस पर भी एलोडी हार नहीं मानती है और ऊपर चढ़ ही जाती है।
और फाइनली उसे बाहर निकलने का रास्ता मिल ही जाता है, लेकिन ये रास्ता ज़मीन से बहुत ज़्यादा ऊपर था। अब यहाँ से वो अगर गिर जाती तो मर ही जाती। अब यहाँ पर एलोडी बिल्कुल टूट चुकी थी। वो सोचती है कि मैं यहाँ से कभी बाहर नहीं निकल पाऊँगी। तभी यहाँ पे ड्रैगन भी आ जाती है और उस पर हमला करने लगती है, लेकिन एलोडी इससे पहले कि वो उस पर हमला कर पाती, एलोडी फिर से गुफा में छिप जाती है और ड्रैगन उससे कहती है कि मैं तुम्हें यहाँ से ज़िंदा नहीं जाने दूँगी। कि तभी हम देखते हैं कि गुफा के अंदर से एलोडी के डैड की आवाज़ आने लगती है और ड्रैगन और एलोडी दोनों ही एलोडी के डैड के पास जाने लगते हैं। इसके बाद जैसे ही एलोडी यहाँ से जाने लगती है, रास्ते में ही उसे ड्रैगन के अंडे दिखाई देते हैं और ड्रैगन के तीन बच्चे भी जो अब मर चुके हैं। इसके बाद एलोडी को समझ में आ जाता है कि क्वीन ने जो उसे सालों पहले की कहानी सुनाई थी वो आधी ही सच थी, इसमें आधा झूठ बताया गया था। वो बताती हैं कि जब यहाँ पे बादशाह ड्रैगन से मिलने आए थे, वो उन्होंने देखा था कि यहाँ पे ड्रैगन के तीन बच्चे हैं और लेकिन बादशाह ने उन तीनों बच्चों को ही मार डाला था, जिसका बदला ड्रैगन आज तक उनसे ले रही है। इसके बाद हमें आगे का सीन भी दिखाया जाता है, जब ड्रैगन ने उनकी सारी सेना को जला दिया था तो राजा उनके सामने भीख मांगता है कि मुझे यहाँ से जाने दो, लेकिन ड्रैगन कहती है कि मैं तुम्हें भी तड़पता हुआ देखना चाहती हूँ, जैसे तुमने मेरे बच्चों को मारा है, मैं तुम्हारी हर पीढ़ी से एक बच्चे को मारूंगी तभी मुझे शांति मिलेगी। इसके बाद हम एलोडी के डैड को देखते हैं जिसके सामने ड्रैगन आती है। ड्रैगन उससे कहती है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। वो कहती है कि मैं यहाँ अपनी बेटी एलोडी को बचाने आया हूँ, फिर चाहे उसके लिए मुझे तुमसे लड़ना ही क्यों ना पड़े। इसके बाद वो ड्रैगन से लड़ने लगते हैं, लेकिन ड्रैगन कहती है कि अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारी बेटी को छोड़ दूँ तो उसे जल्दी से यहाँ पर बुलाओ। उसके डैड कहते हैं कि एलोडी बेटा प्लीज़ यहाँ कभी मत आना, वरना ये ड्रैगन तुम्हें मार डालेगी। इस पर ड्रैगन को गुस्सा आ जाता है और वो एलोडी के डैड को मार डालती है। अब दूर से एलोडी भी ये सब देख रही थी और अपने डैड को अपनी आंखों के सामने मरता हुआ देखकर वो ज़ोर से चिल्लाने लगती है कि तभी ड्रैगन को भी उसकी आवाज़ आ जाती है और वो उसे ढूंढने निकल जाती है। लेकिन तभी पीछे से एलोडी अपने डैड के पास आती है। उसके डैड उसे बताते हैं कि मुझे पहले से पता था कि तुम्हारे साथ क्या होने वाला है, फिर भी मैंने तुम्हें नहीं बचा पाया और ये मेरे गुनाहों की सज़ा है, अच्छा होगा कि मैं यहाँ से मर जाऊँ। वो कहते हैं कि प्लीज़ तुम यहाँ से भाग जाओ इससे पहले कि ड्रैगन आ जाए। अब एलोडी उसी जंजीर की हेल्प से ऊपर चढ़ने लगती है जिसकी हेल्प से उसके डैड यहाँ नीचे आए थे, लेकिन ड्रैगन भी उसे देख लेती है और आग पर हमला करती है, लेकिन आग से बचते हुए एलोडी किसी तरह यहाँ से भाग जाती है। ड्रैगन उसका पीछा करती है और आग से हमला करती है, लेकिन पत्थरों से बचते हुए किसी तरह एलोडी यहाँ से भाग जाती है। दूर से क्वीन भी ये सब देख लेती है और कहती है कि ये सब उस एलोडी की वजह से हो रहा है, इसीलिए वो यहाँ से चली जाती है और एलोडी की बहन और उसकी माँ को ढूंढने लगती है।
इसके बाद हम एलोडी की बहन और एलोडी की मॉम को देखते हैं जो कि शिप में एलोडी का वेट कर रहे थे, क्योंकि एलोडी के डैड ने उसे बता दिया था कि यहाँ से निकलते ही तुम अपनी शिप में चले जाना, वहाँ पर तुम्हारी मॉम और तुम्हारी बहन तुम्हारा वेट कर रहे हैं। लेकिन तभी यहाँ पर क्वीन आ जाती है और एलोडी की बहन को किडनैप कर लेती हैं, क्योंकि उनका प्लान ये होता है कि वो एलोडी की जगह एलोडी की बहन को ड्रैगन को सौंप देंगी ताकि ड्रैगन उनके किंगडम को कुछ ना कहे। लेकिन एलोडी किसी तरह बचते बचाते अपनी माँ के पास पहुँचती हैं और उन्हें बता देती हैं कि हमारे डैड अभी नहीं रहे हैं। लेकिन उनकी माँ उसे बताती है कि क्वीन तुम्हारी बहन को किडनैप करके यहाँ से ले गई है और वो तुम्हारी जगह तुम्हारी बहन को वहाँ कुर्बान करना चाहती है। इसलिए एलोडी अपनी बहन को बचाने के लिए ड्रैगन की गुफा की तरफ बढ़ने लगती है। दूसरी तरफ हम क्वीन को देखते हैं जो कि अपना और एलोडी की बहन का खून मिक्स करती है और उसे खाई में फेंक देती है और दूसरी तरफ ड्रैगन भी एलोडी की बहन को पकड़ लेती है। हम यहाँ एलोडी को देखते हैं जो कि अब ड्रैगन की गुफा में आ गई थी, लेकिन वह ड्रैगन से छुपते हुए यहाँ पर तैयारी करने लगती है। वो सबसे पहले चमकते हुए कीड़ों को इकट्ठा करती है ताकि वो अपने घाव को भर सके और यह अपने डैड की तलवार भी उठा लेती है ताकि वो ड्रैगन से लड़ाई कर सके। इसके बाद हम एलोडी की बहन को देखते हैं जो भी बेहोश थी। ड्रैगन उसके पास बैठी हुई थी और उसने अभी तक उसे नहीं मारा था और वह कहती है कि तुम्हारे पूर्वजों ने मेरे बच्चों को मारा है, इसलिए मैं अब तुम सबको मारकर अपना बदला लूँगी और मैं उस एलोडी को भी मार डालूंगी। इसके बाद तभी एलोडी यहाँ पर आ जाती है और ड्रैगन का ध्यान भटकाने के लिए वो गुफा में शोर करती है, जिसकी वजह से ड्रैगन उसे ढूंढने के लिए यहाँ से चली जाती है और पीछे से एलोडी अपनी बहन के पास आती है और उसे यहाँ से लेकर जाने लगती है। लेकिन तब तक ड्रैगन भी वापस आ चुकी थी और एलोडी उसकी तरफ तलवार करती है और उसे कहती है कि क्वीन ने हम सबसे झूठ बोला था कि तुम उनके किंगडम को परेशान करती थी, बल्कि उसके किंगडम के लोगों ने तुम्हारे बच्चों को मारा है, लेकिन ये बात तो सालों पुरानी है, अब तुम इस बात के पीछे क्यों पड़ी हुई हो। ड्रैगन कहती है कि जो कुछ भी हो, लेकिन मैं उन सब का बदला तुम सबसे भी लूँगी। अब मेरे बच्चों को मारा है तो उन सब के बच्चे भी मरेंगे। मेलोडी उसे समझाने की कोशिश करती है कि हम उस किंगडम के बच्चे नहीं हैं, लेकिन ड्रैगन उसकी एक बात नहीं सुनती और उस पर आग से हमला कर देती है। लेकिन एलोडी उससे बचने के लिए पीछे की तरफ हट जाती है और वो आग खुद ड्रैगन को ही लग जाती है, जिसकी वजह से ड्रैगन बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो जाती है और वहीं पर गिर जाती है और एलईडी चालाकी से उसकी एक आंख भी फोड़ देती है। फिर जैसे ही ड्रैगन ज़ख्मी हालात में नीचे पड़ी हुई थी, एलोडी आती है और उसे अपना एक हाथ दिखाती है और कहती है कि ये लोग हमारे साथ शाही खून को मिक्स कर देते हैं, जिसकी वजह से तुम्हें ये लगे कि हम शाही ख़ानदान से हैं, बल्कि उन्होंने हमारे साथ ही धोखा किया है, हम शाही ख़ानदान से नहीं हैं और वो इसी तरह बहुत सारी लड़कियों को कुर्बान करते आए हैं। इस पर ड्रैगन को भी सारी सच्चाई पता चल जाती है और वह सोचती है कि मैंने बहुत सारी बेगुनाह लोगों को मारा है, इससे अच्छा तो यही होगा कि मैं खुद भी मर जाऊं। लेकिन एलोडी उसे मरने नहीं देती और वही चमकने वाले नीले कीड़े उसके जख्म पर डाल देती है, जिससे ड्रैगन बिल्कुल ठीक हो जाती है।
उसके बाद एलोडी यहाँ से सीधा आती है उसी क्वीन के किंगडम में, जहाँ पर वो देखती है कि वहाँ का प्रिंस फिर से एक लड़की को कुर्बानी देने के लिए उससे शादी कर रहा था। एलोडी आती है और उसे सब कुछ सच बता देती है और यहाँ से जाने के लिए कहती है। जब वो लड़की चली जाती है तो एलोडी सबसे कहने लगती है कि जिस जिसको भी अपनी जान बचानी है वो यहाँ से भाग जाओ, क्योंकि थोड़ी ही देर में तुम सब यहाँ मर जाओगे। इस पर क्वीन कहती है कि तुम अकेली लड़की हमारे पूरे किंगडम का सामना कैसे करोगी। इस पर एलईडी कहती है कि मैं अकेली कहाँ हूँ। ये कहते ही तभी हम आसमान में देखते हैं कि वो ड्रैगन यहाँ पे आ जाती है और उस सारे किंगडम को और किंगडम के लोगों को अपनी आँख से जलाकर मार डालती है और ऐसे उसका असली बदला पूरा हो गया था। जिसने उनके बच्चों को मारा उसने उन सबको मारकर अपना बदला ले लिया था। इसके बाद हम मूवी का लास्ट सीन देखते हैं जहां पर एलईडी अपनी छोटी बहन और अपनी मॉम के साथ अपने किंगडम की तरफ निकल जाते हैं और उसके साथ वो ड्रैगन भी होता है जो कि अब एलोडी का ही ड्रैगन बन के उसके किंगडम की तरफ चला जाता है और यहीं पर ये मूवी ख़त्म हो जाती है।